हेलो एवरिवन वेल्कम टू मैं यूट्यूब चैनल विनाक्षी मैस क्लासिज आज इस वीडियो में हम करेंगे इसमें टूटल फाइव वक्षिट ही है तो अब हमने वक्षिट नुबर फाइव स्टार्ट की है अब आपके एक टेबल दी गई आपकी बुक में तो आप वहां से देख लेना उसके कहीं सारे पाइट है और मैंने हर एक की स्टेटमेंट अलग अलग लिखी है प्रिंसिपल मुझे नहीं दिया गया कितना है रेट बताएगी है 12% पर एनम टाइम दिया गया 2 into 1 by 2 years और सिंपल इंटरस्ट दिया गया है 1200 हमें बताना है amount भी कितने आएगी principle भी बताना है कितना आएगा और amount भी बतानी है कितने आएगी तो मैं यहां से लिखती थी हम कोई भी question करते तो मैं ऐसे लिखती थी थी न principle rate time ठीक है यह अब इसमें से जो चीज आपके पास दी गई आप वो लिख लो principle नहीं दिया गया तो मैं लिखोंगे let principle is equal to P, रूपी P ठीक है रूपी का symbol तो जरूर आएगा principle कितना है जो चीज नहीं दिया गई है आप उसको let करो और यहाँ let लिखना जरूरी है let principle is equal to रूपी P, rate दी गई है 12% per annum और टाइम दिया गया है 2 into 1 by 2 years 2 to the 4 plus 1 5 by 2 years next fraction को simple fraction में convert कर लिया अब यहाँ से मुझे दिया गया simple interest है 1200 simple interest मुझे दिया गया है 1200 ठीक है amount तो बाद में निकलेगा पहले तो क्योंकि amount देखो मुझे पता है amount क्या होता है principle प्लस simple interest होता है तो मुझे पहले तो यहाँ से निकालना पड़ेगा कि principle कितना है अब आप यह देखो simple interest दिया गया है 1200 अब आप यह बताओ कि simple interest के बारे में आपको और क्या चीज पता है चलो यह तो पता है मुझे रूपीज में तो 1200 पता है इसके अलाबा हमें पता है कि simple interest का एक formula होता है principle multiply rate multiply time divided by 100 ठीक है हर एक बच्चे को बताओगा तो यहाँ से मुझे पता है कि इसका formula मुझे आता है तो मैं इसकी जगे इसका formula ही लिख दूँगी ठीक है क्या करेंगे हम मुझे पता है simple interest का formula क्या होता है आपको simple interest का formula आता था तो आपने simple interest हटा के उसकी जगा उसका formula राइट कर दिया आप principle मुझे तो नहीं पता उसकी जगा पी ही लिखोंगी क्योंकि हमने लैट किया कि principle कितना है पी अब rate मुझे दी गई है 12% और time मुझे दिया गया 5 divided by 2 और अपन में आएगा 100 और यहां से आजाएगा 1200 ठीक है अब आप यहां से देखो इस question में देखो आपको क्या find करना है यहां पर यह जो principle है यह variable है आपको इसकी value find करनी है तो इसको तो मैं यहां equal के left में ही लिख रही हूँ 1200 यहां देखो यह जो 12 और 5 है अगर आप इनको यहां से इधर right hand side लेके जाना चाहते हो तो जो उपर वाली चीज़ें वो तो आएंगी नीचे और जो नीचे लिखी हूँ चीज़ें वो कहां जाएंगी उपर ठीक है क्योंकर multiply में है जो इधर उपर है वो division में आ जाएगा और जिधर division में उधर multiplication में चला जाएगा तो यहां से 12 और 5 को तो हम लिख देंगे नीचे और यह 100 और 2 यह कहां जाएगा उपर ठीक है यह वाली चीज़ तो आपको वैसे प्याती होगी अब इसको जितना ज़्यादा solve होता है उतना solve कर लेते हैं ट्वेल बंजा 12 ट्वेल बंजा 12 डबल 0 ठीक है हो गया फाइव बंजा 5 फाइव तूजा 10 जीरो तो यहां से देखो principal की value कितनी आएगी 3 जीरो तो आए है यहां पर 1 टू 3 और 2 टूजा 4 ठीक है प्रिंसिपल इस रूपी 4000 और मुझे पता है simple interest question में ही दिया गया है वो है आपका 1200 तो amount आपको निकाल लिए तो amount हम निकाल देंगे amount के लिए हमें क्या क्या add करना होता है principal में simple interest principal है मेरे पास 4000 और simple interest है 1200 दोनों को add करेंगे 002 और यहां पर 5 5200 तो यहां पर यह आपका first part हो गया next हम करते है second part इसमें हम मुझे दिया यहां पर मुझे principal नहीं दिया गया है rate दी गया 3.5% time दिया गया 2 year simple interest नहीं है आपकी बार मुझे दे दिया गया है amount ठीक है अब आप यहां से देखो आपको amount दिया गया है तो इस question में हमारे पर प्रिंसिपल नहीं दिया गया तो हम से पहले दिखेंगे let principal is equal to rupee rate मुझे दी गई है 3.5% per annum time दिया गया है 2 years simple interest नहीं दिया गया लेकिन amount दिया गया है तो कोई बाद ने amount दिया गया है तो हम amount ही लिखेंगे amount मुझे दिया गया 535 ठीक है simple interest दिया होता था तो simple interest से question कर देते थे अब amount दिया है तो amount से कर देंगे अब आप बताओ, जैसे आपने simple interest की जगा उसका formula लिखा था, तो आपको amount की जगा है, amount का formula लिखना चाहिए, amount का formula क्या होता है, आप principle में add करते हो simple interest, यह न, तो वो आता है आपके पस 535, ठीक है, अब आप principle की value आपको नहीं पता, तो आप यहीं लिखोगे, simple interest की जगा, simple interest क formula लिख दो वो क्या होता है P multiply R multiply T divided by 100 is equal to आ जाएगा 535 clear है अब आप यहां से देखो principle की value नहीं जिसकी value नहीं पता उसको ऐसे लिखो principle का नहीं पता तो P लिखो principle का नहीं पता तो P लिखो rate देखो आपको rate दी हुए 3.5 तो उसकी value पुट कर दो rate की जगह 3.5 लिख दिया time दिया वा 2 तो उसकी जगह 2 लिख दिया और अप उन में आ जाएगा 100 इसको solve करेंगे हम ठीक है तो अब अब यहां से देखो हम मुझे यह वाला part solve करना है तो यहां से मैं decimal remove करूंगे अपोन में कितना आ जाएगा 10 2 1s आ 2, 2 5s आ 10 5 1s आ 5, 5 7s आ 35 तो यहां से आता है P plus 7P divided by 100 is equal to 535 ठीक है यहां तक आपको समझ आ गया होगा 7 की और P की multiply किया तो 7P divided by 100 और equal में आ जाएगा 535 अब आप यह बताओ इसको आपको solve करना है इसके अपोन में 1 है 100 LCM आएगा अगर नीचे 1 हो तो direct उपर multiply हो जाती है ठीक है तो 100 की multiply P से होगी तो 100P plus में 7P is equal to 535 अब यहां पर जगह नहीं है तो मैं इसके बाद question को यहां पर कर रही हूँ ठीक है अब आप यहां से बताओ 100P में 7P add करेंगे तो 107P divided by 100 is equal to 535 अब मैं इसको लिख सकती हूँ 107 multiply P लिख सकती हूँ तो P को यहीं पर रखोंगी left में 100 नीचे से चला जाएगा उपर और 107 कहां जाएगा नीचे को कि multiplication है 4 plus minus का symbol नहीं है अब आप यहां से देखो इसको 5 से multiply करो 107 को 5 से multiply करेंगे तो 535 ही आएगा ठीक है clear है तो principle की value कितनी आगया 5 multiply by 100 500 P हमने किसको लट किया था principle को therefore principle is 500 principle है 500 लेकिन मुझे और मुझे पता है amount है amount है 535 रुपी ठीक है अब आप यह बताओ आपको principle भी पताओ और amount भी बताओ अगर आप देखो आपको थोड़ा सा ना इसको अपना relate करके किया अपना direct formula मतर रटना principle आपके पास 500 और amount आपके पास 535 यह तो वो money है जो आप bank में starting में आपने जमा करवाई और यह वो money है जो bank ने आपको वापिस दे दी है तो अब आपको यहां से बताने कि simple interest कितना होगा तो simple interest कितना होगा जो extra money होती है वही आपका क्या होता है simple interest 535 में से 500 minus कर देंगे तो simple interest कितना आजाएगा 35 और minus करना मतलब amount में से principal amount में से आप minus करोगे principal amount है 535 और principal है 500 तो आपके पास आजेगा रूपी 35 ठीक है यह आपका होगा second part third part में हमें principal नहीं दिया गया है तो principal अगर जो चीज नहीं दिया तो आप उसको let करोगे तो आपने let कर लिया let principal is equal to रूपी P rate दी गई है 4% per annum time दिया गया 3 year और simple interest आपको दिया गया रूपी 120 ठीक है अब आप यहां से देखो मैंने आपको बताया था simple interest दिया हुआ है निकालके तो इसको यहां से simple interest को हटाओ इसका formula लिख दो P multiply R multiply T divided by 100 is equal to 120 अब principle की जगा आपको पता ही नहीं है तो उसकी जगा आप लिखोगे P rate आपको पता है 4% और time आपको पता है 3 year अब कोन में आ जाएगा 100 is equal to 120 अब आपको यहां से इस P की value निकालने है P को यहीं रखेंगे 120 अब यहां से जो भी कुछ extra उसको right hand side ले जाओ उपर वाली चीज़ें आ जाएंगे नीचे और नीचे वाली चीज़ आ जाएगी उपर ठीक है इसको आप 4 1s are 4 4 3s are 12 0 3 1s are 3 3 1s are 3 0 तो principle कितना आ जाता है 100 को 10 से multiply करेंगे तो रूपी 1000 ठीक है तो principle आपके पास कितना है 1000 हमें एक तो principle निकालना था एक amount निकालना था तो अब यहाँ से लिखेंगे therefore principle रूपी 1000 अब मुझे पता है simple interest कितना दिया हुआ है 120 अब मुझे amount find करना है amount find करने के लिए हम principle में add कर देंगे simple interest principle है 1000 और 120 आपका simple interest तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आपका हो गया थार्ड पार्ट fourth part में देखे प्रिंसिपल दिया गया है रूपी 450 rate आपको नहीं दी गया और जो चीज ना दी गया है आप उसको let करते हो let लिखो गे let rate is equal to r percent per annum time दिया गया 3 into 1 by 2 year तो अब आप यहाँ से देखो 2,3,6 plus 1 7 by 2 years आप मुझे बताना है इसमें से मुझे यहाँ से rate भी निकालनी है और amount भी निकालनी है simple interest question में दिया गया रूपी 189 अब मुझे पता simple interest दिया गया तो इसको left में मैं इसी का formula लिखोंगी principle multiply rate multiply time divided by 100 is equal to rupi 189 principle दिया हुआ है value replace करेंगे principle की जगा मुझे लिखना 450 rate की जगा मुझे लिखना r percent जो जीज नहीं है उसको वही alphabet लिख दो time की जगा हैगा 7 divided by 2 और upon में 100 is equal to 189 अब मुझे यहाँ से इस r की value निकालनी है इसको तो मैं left में ही रखती हूँ 189 नीचे वाली जो दोनों चीज़े हैं वो तो आ जाएंगी उपर और उपर का 450 और 7 आ जाएगा नीचे अब इसको cancel करेंगे जितना ज्यादा cancel कर सकते हैं इस 0 से यह वहले 0 cancel 5 2s are 10 5 9s are 45 9 1s are 9, 9 2s are 18 9 1s are 9, 7 1s are 7, 7 3s are 21 तो यहां से इसको multiply करो 2 2s are 4, 4 3s are 12 तो जो rate है वो आपके कितनी आई है 12% पर एनम तो मैं हैं लिखे रहती हूँ therefore rate is equal to 12% पर एनम आप तो इसके नीचे लिखोगे दिखो आपके पास तो क्योंकि space बहुत जादा होता है ठीक है यह हुआ है 189 दोनों को add कर देंगे तो यह जेगा 9 639 ठीक है तो आपके इसके दो answer आए है एक तो आपकी rate आई है 12% और एक आपका amount आया रूपी 639 यह हो गया आपका question फॉर्थ पार्ट हो गया यहां पर फिफ्थ पार्ट फिफ्थ पार्ट में प्रिंसिपल दिया गया हुआ है 850 rate दी गया है 6% पर रहनम और time नहीं दिया गया है जो चीज ना दी गयी हो तो हम उसको let करते हैं कोई को मुझे formula में उसकी value लिख नहीं है तो यहां से मैं time लिखूंगे let time is equal to t years तो यहां पर हमने लिख और मुझे दिया गया simple interest दिया गया 178.50 अब simple interest की जगह उसका formula लिखेंगे principle multiply rate multiply time divided by 100 is equal to 178.50 principle की जगह हम लिखेंगे 850 rate की जगह हम लिखेंगे 6 और time की जगह मैं लिखूंगे t क्योंकि time नहीं दिया गया है अब उन में आएगा 100 is equal to 178.50 अब मुझे यहां से इस t की value निकालनी है तो मैं इस t को तो यहीं पर left में ही रखूंगी यहां से आएगा 178.50 100 नीचे से लिखा जाएगा उपर और यहां से 850 और यह 6 कहा जाएगे नीचे अब आप देखो यह decimal वाला number है 100 से 100 cancel होगा 0 से 0 cancel होगी इसको हम 5 से cancel कर लेते हैं 5 वाला 5, 5 से वाला 35 5 3 वाला 15 5 5 वाला 25 5 7 वाला 35 ठीक है 17 वाला 17 17 वाला 14 और 1 वज़े का 17 वाला 17 तो सब कुछ cancel होके यहां से t की value आती है 21 मतलब टाइम आपका आजाएगा 21 years मतलब यहां पर यह 6 भी रहते हैं इसको पहले cancel ही कर लेते हैं 3 2 जा 6 3 7 जा 21 तो यहां से आता है 7 divided by 2 ठीक है 7 divided by 2 years ठीक है अब लेकिन हम इसको क्या करेंगे इसको mix fraction में convert कर लेते हैं 7 को divide करते हैं 2 से 2 3 जा 6 3 into 1 by 2 3 1 by 2 years ठीक है टाइम निकल गया और मुझे किसमें बताना है amount amount का formula क्या होता है amount का formula होता है principle प्लस simple interest principle आपके question में दिया गया हुआ 850 और simple interest भी निकालके दिया हुआ वो है 178.50 दोनों को add कर देंगे तो दोनों को add करते हैं तो यहां से आएगा 0.50 यहां से आएगा 8 7 or 5, 12 2, 1 8 or 1, 9 or 1, 10 amount आजेगा 128.50 128 रुपी और 50 पैसे ठीक है यह भी आपका answer है और time यह भी आपका answer है clear है आप next आपके पास 6th part last part है यह इसका इसमें दिया गया principle है 5,400 rate नहीं दिया तो हमने let किया let rate is equal to our percent per annum time दिया गया 3 years और मुझे simple interest नहीं दिया गया इस बार मुझे amount दिया गया तो मैंने amount लिख दिया अब amount का formula क्या होता है principle और उसमें हम add करते है simple interest 6,2,1,0 अब principle देखो इसको भी फिलाला ऐसे लिखो principle plus simple interest का formula होता है p multiply r multiply t divided by 100 is equal to 6,2,1,0 या फिर आप direct इसको simple interest से भी कर सकते थे क्योंकि आपके बस principle भी amount भी है तो आप direct इसको हाँ जी उससे भी कर ही सकते है इसको यहाँ इतना ज़्यादा complicated नहीं करते है पहले हम यहाँ से देखो क्योंकि करने को तो यहाँ से भी कर सकते हैं लेकिन फिर यहाँ से भी हो जाएगा इसमें कोई दिक्कत नहीं है अगर कोई बच्छा ही कहेगी मैं मैंने लिख लिया तो यह principle नहीं जाके minus हो जाएगा ठीक है उसमें कोई नहीं अगर वैसे करना चाते है वैसे कर ले न कोई दिक्कत नहीं है अमाउंट है यहाँ पर 6,2,1,0 और प्रिंसिपल है यहाँ पर 5,4,00 minus करेंगे तो कितना आएगा यह थोड़ा सा easy रहता है बच्छों के लिए इस वज़े से आसे करा रहे हूं 0,1,12 में से 4 minus होगा तो आएगा 8 ठीक है तो यहाँ से हमारा जो simple interest है वो हमारे पास कितना आ गया है 810 ठीक है simple interest आ गया हमारे पास 810 अब मुझे बदा simple interest का formula होता है P multiply R multiply T divided by 100 अब principle की जगह में कहा लिखूंगी 5,4,00 क्योंकि question में दिया गया है और rate हमारे पास नहीं है उसकी जगह R ही लिखेंगे और time दिया गया मुझे time है 3 year तो 3 divided by 100 तो यहाँ से आता है 810 यहाँ से इस R की value नहीं पता है यह value निकालनी है तो इसको कैसे करेंगे R को यहीं लिखा रहने देंगे 810 100 नीचे से जाएगा उपर और 5400 नीचे आ जाएगा और 3 भी कहा जाएगा नीचे इसको cancel कर लो जितना ज़्यादा cancel हो सकता है 2,0 से यह 2,0 cancel हो जाएगी 3,1,3,2,6,3,7,21 और 0 ऐसे ठीक है 27,1,27,0 ऐसे 27,2,54,2,1,2,2,5,0,10 तो rate आ जाती है आपकी यहाँ से rate को पूरा cancel करने के बाद आपके पास आता है 5 R की value आती है 5 और यह कहा है 5% पर एनम ठीक है तो आपके इसके दो answer बनेंगे एक तो आपकी आई है rate आई है आपकी 5% पर एनम और एक आपसे पुछा गया था simple interest तो simple interest आपका इसमें आया था 810 रूपी तो यहाँ पर आपका question number 1 के 6 part थे वो complete हो गए है अगर आपको वीडि के साथ share जरूर करें thank you so much